सर अभी इलेक्शन चंद महीने ही बाकी रह गए हैं, जनरल इलेक्शन। अब की बार 400 पार, ये प्रोस्पेक्ट आप कैसे देखते हैं, खासकर तीन राज्यों में दमदार विजय के बाद?
मेरा जो अपना विचार है कि BJP इस बार पहले से टेन परसेंट हम लोग को ज़्यादा वोट पोल करना है और बहुत सारा स्टेट में सरकार बनाना है with fifty percent plus votes, मतलब clear majority not in parliament but also clear majority in the ballot boxes. And my own assessment will be कि इस बार BJP को 325 से लेकर 400, that will be our range.
Ji.
So we are working towards that.
Odisha में Bharatiya Janata Party का प्रोस्पेक्ट आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए,
पूर्वोदय की आ, मोदी जी बात कर रहे हैं,
मेरा, मेरा तो ये मानना है कि BJP को अभी भी हम परम वैभव का स्थिति में हम नहीं है। साउथ में हमारा काफ़ी काम बाकी है, पूर्वोत्तर हो चुका है, लेकिन पूर्व भारत में काफ़ी काम बाकी है। उड़ीसा हो, बंगाल हो, हमारा पार्टी को परम वैभव का स्थिति में ले जाने के लिए ये हमारा रास्ता है। उड़ीसा और बंगाल में डबल इंजन सरकार होना ही चाहिए।
लेकिन कैसे होगा? कई मुद्दों पर आप बीजेडी से नेशनल लेवल में सपोर्ट लेते हैं और यहाँ अपोजिशन में हैं।
देखिए,
ये डुअल स्टैंड कहीं पर वोटर को कंफ्यूज कर रहा है,
देखिए पार्ले पार्लियामेंट में जो पॉलिटिकल मैनेजमेंट होता है वो एक अलग व्यवस्था ही होता है। जैसे तीन सौ सत्तर धारा का जब समाप्त हुआ तो कोई सारा पार्टी ने सपोर्ट दिया। जैसे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी का चुनाव हुआ, इनडायरेक्टली टीएमसी ने भी खिलाफ वोट नहीं किए। मुद्दे पर जैसे कारगिल का युद्ध हुआ, सबने भारत को सपोर्ट किया। तो पार्लियामेंट का जो हमारा मुद्दे होते हैं वो एक अलग होता है, लेकिन नहीं, कार्यकर्ता को कंफ्यूज कंफ्यूज नहीं होना चाहिए।
लेकिन कार्यकर्ता उसे कंफ्यूज नहीं होते।
ये एक मैं मानता हूं कि ये बीजेडी का प्रोपोगंडा है कि देखो देखो दिल्ली में हम लोग एक है, लेकिन मुद्दे के ऊपर हम एक है। कोई सारे मुद्दे होगा जिसमें हम एक हो गए और कोई सारा मुद्दे होगा हम एक नहीं होगे।
बिल्कुल,
तो आज जैसे हमारा माँ कामाख्या, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ।
यानी कि 24 जी
जैसे माँ कामाख्या का आज बड़ा बहुत एक कॉरिडोर बनने जा रहा है। हमारा मन में है कि ये कॉरिडोर का शुरुआत प्रधानमंत्री जी का कर कमल से हो। अयोध्या में भी हो रहा है। अभी आप जगन्नाथ मंदिर का भी आपने बात जिक्र, कॉरिडोर का जिक्र किया, वो भी तो प्रधानमंत्री मोदी जी का हाथ से तो नहीं हो रहा है, कर कमल से तो नहीं हो रहा है।
कॉरिडोर बन रहा है, नहीं,
मतलब हम एक नहीं है इसलिए नहीं हो रहे। एक होता तो यहाँ में नवीन बाबू और मोदी जी को एक साथ आप देखते थे।
तो आप बीजेडी के खिलाफ आपके पार्टी खुल के लड़ेगा।
यहाँ में खुल के लड़ने लड़ूंगा बोले ऐलान करने का जरूरत नहीं है। हम हर बार सुलह लड़ता हूँ, लड़ते आया हूँ, लेकिन एक उड़ीसा का व्यवस्था है, उड़ीसा का लोगों का एक अपने मत प्रकट करता है कि भाई संसद में मैं हम लोग मोदी जी को ज़्यादा समर्थन देता हूँ, विधानसभा में कम देता हूँ। हमारा पार्टी इकाई को सोचना चाहिए इसका कारण क्या है और कारण का निवारण का लिए हमें कदम उठाना चाहिए। लेकिन मैं मानता हूँ जब बार-बार यहाँ आने से ये एक भ्रम फैलाया जाता है कि बीजेडी BJP दिल्ली में एक है, वो बात गलत है, वो हो ही नहीं सकता है। इसलिए उड़ीसा हमारा एक अनकम्प्लीट मिशन है। उड़ीसा को सेवा करना BJP का एक बहुत बड़ा अधूरा सपना है, तो हमें उड़ीसा को सेवा करना ही है।
यहाँ पर सरकार की फंक्शनिंग को लेकर बहुत सारी बातें बताई जा रही हैं। जेपी नड्डा जी आए थे, बोले कि यहाँ सरकार कौन चला रहा है यहाँ पता नहीं चलता। आपके सरकार में भी कई आईएएस और आईपीएस अफसर काम करते हैं। जो ये ऑफिसर राज यहाँ बोला जा रहा है उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हमारा गवर्नमेंट में भी ऑफिसर्स होता है, लेकिन ऑफिसर का नाम लोग नहीं जानते। इसलिए ब्यूरोक्रेसी is a institution, bureaucracy को चुनाव लड़ना नहीं है। And bureaucracy must submit to the democratic leadership, तो वही गणतंत्र है। मैं उड़ीसा आने से अधिकारी का चर्चा सुनता हूँ, लेकिन बाकी भारत का कोई स्टेट में कौन अधिकारी है कोई नहीं जानते। कोई अच्छा काम करने से दो चार अधिकारियों का फेयरवेल अच्छा से हो जाता है, बाकी कोई अधिकारी देश नहीं चलाता है। This is not good for democracy.
यहाँ जिन अधिकारी को लेकर चर्चा ज़्यादा है वो तो अभी वॉलंटियर रिटायरमेंट लेकर पॉलिटिक्स में डायरेक्ट आ गए। मैं भी कार्तिकेयन पांडियन की बात कर रहा हूँ।
देखिए, मैं इतना ही बोलूँगा कि उड़ीसा का अपना अहंकार, उड़ीसा का अपना गरिमा, उड़ीसा का अपना संस्कृति, इसका ऊपर हमेशा उसको प्रोटेक्ट करने का और उसको आगे बढ़ने बढ़वाने का संकल्प होना चाहिए। अगर एक बार देश का सरकार ब्यूरोक्रेसी का हाथ में चला जाते हैं ना, we lose the hard earned democracy.
लेकिन कोई अफसर अगर नौकरी छोड़कर पॉलिटिक्स में आए,
एक अलग बात है, जब आप पॉलिटिक्स में आते हैं इसका एक प्रोसेस होता है, एक शुरुआत होता है। आप ग्राम पंचायत से शुरुआत करो, कॉलेज का चुनाव लड़ो, ग्राम पंचायत का चुनाव लड़ो, पैराट्रूपिंग ये भी गणतंत्र के लिए बहुत ठीक नहीं है। मोदी जी का जीवन आप देखो, संघर्ष करते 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 यहाँ तक पहुंचा। अमित शाह जी का जीवन देखो, एबीवीपी से शुरू होके यहाँ होता है। जो पैराट्रूपिंग करता है वो हमारा जीवन का जो अच्छी बुराई ये हम सीख नहीं पाता हूँ। Experience in public life is very very important. आपका कमिटमेंट, सोशल लाइफ, ये कॉलेज में लड़ा था, ये पंचायत से शुरू किया था, ये, ये गांव का हर गली गली में घूम के घूम के आज ये नेता बना है।
लेकिन यहाँ पर एक सिस्टम
तो उसका जो एक, उसका जो एक चार्म है, इसका जो एक एक्सेप्टेबिलिटी है, वो पैराट्रूपिंग से कभी नहीं आएगा।
ये बताया जा रहा है कि उड़ीसा में जो भी बीजेडी का कोई कार्यक्रम चल रहा है उसमें नेता कम ऑफिसर ज़्यादा दिखाई देते हैं।
मैं वही बोलूँ ना, जब अधिकारी ज़्यादा होते हैं और ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम, सिस्टम को टेक ओवर कर लेते हैं, उसी से डेमोक्रेसी को वीकेनिंग करने का काम शुरू हो जाता है।
वो पूरा पॉलिटिकल सेटअप भी चलाते हैं,
हमें, हमें ये सोच के चलना चाहिए कि ये देश का राज जनता को ही करना चाहिए। जब ये देश का राज जनता का हाथ से निकल जाएगा तो हमारे और चाइनीज का बीच में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। We should not allow directly, indirectly autocracy और डिक्टेटरशिप इन एनी डिस्पेंसेशन।
तो इन सारी ऑब्स्टेकल के बीच आप क्या ये आशा रखते हैं कि 2024 में यहाँ पर BJP की सरकार बनेगी?
देखिए, उड़ीसा BJP का ही एक, मैं इतना ही बता सकता हूँ कि उड़ीसा सनातन संस्कृति की एक पृष्ठभूमि है और मैं हमेशा ही I am hopeful that Orissa BJP के हाथ में आएगा और लंबा समय के लिए आएगा।
हेमंत जी, अभी आपके पड़ोसी राज्य मणिपुर में ही कांग्रेस भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हो रहा है, इसका कोई इम्पैक्ट देखते हैं आप?
नॉर्मली कोई अपोजिशन लीडर अगर यात्रा करता है तो उस स्टेट में कुछ ट्रैक्शन शुरू होता है। असम में I think he will come on eighteenth और अभी तक स्टेट में कोई चर्चा भी नहीं है। खास करके उन्होंने एक बहुत ही गलत समय सिलेक्ट किया। कम से कम उनको ये यात्रा करना भी था। He could, he could have wait जब तक राम लाला का प्राण प्रतिष्ठा ना हो जाए, उसका बाद आप यात्रा करो। लेकिन जब अयोध्या में रामलाला का प्राण प्रतिष्ठा होगा, देश का अभी डिस्कशन हो या आकर्षण हो या देश का आस्था अभी अयोध्या का ओर है, और उसी समय आप एक यात्रा निकाल रहा है, तो मैं उनको पॉलिटिकली मैच्योरिटी ही बोलूँगा कि अगर पॉलिटिकली मैच्योर्ड पार्टी होते थे, they could have started from 25th of January और 26th of January.
बिल्कुल, लेकिन ये बताया जा रहा है जी। ऐसे कई सेंट्रल स्कीम को यहाँ के जो राज्य सरकार हैं वो बहुत ही मतलब अपने नाम पर ऐसे पॉपुलराइज करके चल रहे थे, जैसे कि चावल का, राइस का हो, बहुत सारे स्कीम्स, इसमें फ़ायदा BJP को नहीं मिलता है।
देखिए, जैसे राइस, जैसे, जैसे राइस स्कीम है, the bulk of the contribution comes from the central government. आज उड़ीसा का जो तरक्की है, the bulk of the contribution comes from the central government. तो मैं ये मानता हूँ कि जरूर बीजेडी हमको तो क्रेडिट नहीं देगा because we are competitor, लेकिन हमारा पार्टी का कार्यकर्ता ये जनता का बीच में हमें इस कॉन्शियसनेस को लाना चाहिए कि ये मोदी जी का सरकार का कारण ही ये सारे काम आज हो रहा है। Right from all central government scheme, जैसे आज नेशनल हाईवे का विकास हो रहा है, रेलवे का तरक्की हो रहा है। आज जो उड़ीसा का विकास है, उस विकास में मोदी जी का काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, और ये कंट्रीब्यूशन को जनता का सामने लाना हमारा कार्यकर्ता का दायित्व है।
बिल्कुल, जैसे आसाम में आपने जैसे बताया कि 15-20 लाख उड़िया लोग रहते हैं और ऐसा सुनने को मिल रहा है आप वहाँ पर काफ़ी सारे जगन्नाथ मंदिर बना रहे हैं।
हमारा जो चाय बागान का लोग है, जो आसाम का जो आइडेंटिटी ही टी है, उसका पीछे उड़ीसा से जो माइग्रेट किए थे वही लोगों का श्रम है। हमारा चाय बागान में और चाय बागान से अभी जो काम नहीं करते थे, पहले करता थे, उड़िया मूल का लोग हमारा वहाँ में 15 लैक्स टू 20 लैक्स है। लोग उड़िया बोलते हैं और जगन्नाथ को भक्ति करते हैं और उड़िया संस्कृति को हमारा चाय बागान में जिंदा रखते हैं। उड़िया लोगों का ही मेरा ऊपर डिमांड था कि हर चाय बागान में हमें एक जगन्नाथ मंदिर चाहिए। अभी हम 500 जगन्नाथ मंदिर बनाने का काम शुरू कर रहा हूँ। जगन्नाथ के लिए अपार भक्ति है आसाम में।
आसाम उड़ीसा का रिलेशन काफ़ी पुराना है, गवर्नर भी यहीं से थे जो
आसाम का जो टॉप लिटरेरी आइकॉन है लक्ष्मीनाथ बेजबरुआ जी, उनका पूरा जीवन संबलपुर में ही उन्होंने बिताया था।
जी। बिल्कुल, हम्म।
और महापुरुष श्रीमंत शंकरदेव उड़ीसा में आए थे। और हमारा आसाम का लोगों का एक तमन्ना होता है कि जीवन में एक बार पुरी में जाना, जगन्नाथ मंदिर में जाना। मैं जब 2001 में पहला बार चुनाव जीता तो मैंने पहला चुनाव जीतने का एक महीना पह-, बाद ही मैं पुरी में आया कि मुझको एक आवास चाहिए, एक निवास चाहिए, सो that मेरा कंस्टिट्यूएंसी का लोगों को मैं कम से कम दस हज़ार लोगों का दर्शन करवा सकता हूँ।
जी।
ऐसा मैंने सिस्टम बनाया। हमारा लोग चुपचाप आते हैं, मंदिर का, जगन्नाथ का दर्शन करते हैं, चला जाते हैं। लोग, लोग उड़ीसा में काफ़ी होमली फील करते हैं, इसलिए उड़ीसा का भा-, भाषा, संस्कृति, लैंग्वेज और असम का भाषा, संस्कृति, लैंग्वेज सहज होता है। लोकनाथ मिश्रा जी से जेबी पटनायक तक असम का राज्यपाल रहा, अभी बैजयंत जय पांडा जी हमारे प्रभारी है।
जी।
तो उड़ीसा और असम, जैसे आप चाय में शक्कर डाल दीजिए, एक ही हो जाता है दो मिनट में, ऐसा ही उड़ीसा और असम का जनता का एक सहज संपर्क है।
अरे वाह जी।
मैं जैसे आपको बात कर रहा हूँ, अगर मैं ये असमिया में बात करता हूँ तो आपको मैं डिस्टिंग्विश नहीं कर पाऊंगा, you are from Orissa, I am from Assam.
जी।
अभी अगर हम लोग म्यूट कर देता हूँ और असम में वीडियो दिखा देता हूँ, लोगों को लगेगा कि दो असमिया लोग ही बैठ के बात कर रहे हैं।
जी।
हमारा खाना पीना, ड्रेस, सारे आइल से 99.9% सिमिलर है।
जैसे आपके स्टेट में जो वोमेन वोट बैंक है वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हुआ। यहाँ पर जो वोमेन वोट बैंक है वो बीजेडी के साथ है, जो एसएचजी बनाए हुए हैं सत्तर लाख करीब, वो स्कीम के जरिए सारे जो बेनिफिशियरी वो बीजेडी के साथ में बताया जा रहा है। तो वो वोट बैंक आप कैसे कन्विंस करोगे?
देखिए, आज एक हर स्टेट का मॉडल है। मेरा स्टेट में चालीस लाख महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप और महिला माताओं हमारा साथ इन्वॉल्व है, लेकिन हम इसको बहुत ज़्यादा पॉलिटिसाइज नहीं करता हूँ।
बट यहाँ पे करते हैं।
वो एक मुहिम है नारी शक्ति को सशक्तिकरण का। ये सेल्फ हेल्प ग्रुप से हमारा जो फ़ायदा होता है, ये माँ का घर में जाते हैं, माँ का पास आते हैं। हमें हर जगह में राजनीति नहीं देखना चाहिए। हमारा BJP इकाई को और अच्छा मैनिफेस्टो बनाना चाहिए कि आप जो बीजेडी दे रहा है उससे और सारे काम हम अच्छा करूँगा। जैसे आज यहाँ में सरसा है सेल्फ हेल्प ग्रुप का, असम का भी अच्छा मॉडल है। आज हमारा 40 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप में मेंबर है। Out of that 9 lakhs are earning above lakhs of rupees. Orissa से भी अच्छा मॉडल BJP शासित प्रदेश में है और हो सकता है कोई हम उड़ीसा भी, उड़ीसा भी सीखूंगा, लेकिन कुल मिला के BJP शासित प्रदेश सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए जितना काम कर रहा है वो उड़ीसा सरकार नहीं कर रहा है।
हमारा काफ़ी इन्वेस्टमेंट होता है इसमें। मेरा लगता है कि मैनिफेस्टो में हमें एक अच्छा मॉडल वुमेन एम्पावरमेंट के लिए लाना चाहिए। कोई माँ वोट बैंक किसी का नहीं है, लेकिन मैं ये जानता हूँ आज भारत का हर माँ हर बहन मोदी जी को चाहते हैं। हमें वो मैसेज उनका डोर स्टेप में लेके जाना है कि देखिए मोदी जी का पास और अच्छा मॉडल है। अगर आज आपको दो मिल रहा है, मोदी जी का पास चार का मॉडल है, एंड वो हमें ले जाना चाहिए। हमें डिफेंसिव नहीं होना चाहिए।
उसके लिए संगठन मजबूत होना जरूरी है, कार्यकर्ता सक्रिय।
मेरा लगता है संगठन तो मजबूत है। देखिए आपको मैं बताऊं, हर बार हम आठ नौ एमपी सीट जीतता हूं और छह सीट ऐसा होता है कि हम क्लोज कॉन्टेस्ट में हारता हूं। तो ये सब मीट है। मेरा लगता है कि बीजेडी का ही लोग हो या बाकी लोग बोलते हैं कि संगठन हमारा वीक है। अगर हम वीक हो तो आठ नौ सीट हम यहाँ कैसे जीतता हूँ? फिर ऐसा बाकी सीट में भी तो BJP ही नंबर टू आते हैं।
जी, और एक बात है,
तो हमारा यहाँ में एक बहुत बड़ा बेस है, लेकिन हमें प्रोपोगंडा से बाहर आना है कि मोदी जी दिल्ली में हमारा संपर्क है, हमारा संगठन वीक है, कोई नहीं है, बहुत वाइब्रेशन है।
और एक एक क्लास क्वेश्चन, काफ़ी मुद, नेशनल मुद्दों पर आप बात करते रहे हैं, नेशनल मीडिया के फोकस में भी है, क्या लक्ष्य है नेशनल पॉलिटिक्स में, दिल्ली में?
देखिए, आसाम का एक बहुत बड़ा ट्रॉमेटिक हिस्ट्री रहा है। मैं दिल्ली जाके मंत्री बन सकता हूँ, एमपी बन सकता हूँ, या कम से कम BJP का कार्यकर्ता तो बन सकता हूँ अगर पार्टी लीडरशिप चाहे। लेकिन मेरा जीवन में एक बहुत बड़ा मुझको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है कि आसाम को टर्न अराउंड करो, और उस दिशा में हम लोग जा रहा हूँ। मैं अगर दिल्ली में जाता हूँ, मैं कोई एक मेरा रोल होगा, लेकिन इतिहास उसको कितना रिकॉग्नाइज करेगा मैं नहीं जानूंगा। लेकिन अभी असम में मैं जो काम कर रहा हूँ, ये आज के लिए भी और 500 साल बाद के लिए भी मैं कर रहा हूँ। ट्रांसफॉर्मेटिव काम चल रहा है असम में मोदी जी का आशीर्वाद में, और मैं ये जर्नी का पार्ट बन के मुझको गौरव गौरव मैं अपने आप को बहुत ही भाग्यवान मानता हूँ। तो फिलहाल असम छोड़ने का मेरा मन में इच्छा नहीं है, लेकिन हमारा पार्टी, मैं तो बोलूँगा कि असम मेरा स्कोप है, लेकिन पार्टी अगर निर्णय लेता है कि आपको आज चला जाओ, आपको दिल्ली में रहना है, उड़ीसा में रहना है, बिहार में रहना है, आपको नहीं रहना है, तो हमारा पार्टी में बहुत ज़्यादा हम लोग डिसाइड नहीं कर पाता हूँ हमारा भविष्य क्या है।
अगर स्कोप मिलता है तो?
आज मैं आपका सामने सीएम बन के बात कर रहा हूँ, गुवाहाटी जाके मेरा क्या रोल होगा वो पार्टी ही डिटरमाइन करेगा। तो इसीलिए कोई भी BJP का कार्यकर्ता बहुत ज़्यादा नहीं सोचते हैं, हम वर्तमान से ही संतुष्ट होता हूँ।
राहुल गांधी अब पहले से काफ़ी मैच्योर बन गए हैं, आपको लगता है मणिपुर वायलेंस के बाद कुछ फ़ायदा मिलेगा, इसी वजह से मणिपुर को ही चूज़ किया गया, वहीं से शुरू हो रहा है यात्रा?
देखिए, ये भी एक गलत है। मणिपुर वायलेंस का जो बातें हैं, अगर कांग्रेस करता है वो शोभा नहीं देते हैं। किसलिए ड्यूरिंग द कांग्रेस रूल और कांग्रेस गवर्नमेंट ये कम से कम 10 से 11 बार मणिपुर से ऐसा हो चुका है। और मणिपुर में आज जो हो रहा है ये कांग्रेस का पॉलिसी का कारण ही हो रहा है। They did not allow people to remain, एक साथ रहना नहीं सिखाया, अलग-अलग करके उन्होंने लोगों को रखा। मैं उधर नहीं जा सकता हूँ, आप इधर नहीं आ सकते हैं। The roots of the Manipur violence is the Congress party. तो कांग्रेस मणिपुर में कॉन्टेस्ट भी नहीं रहेगा और दोनों सीट एनडीए को मिलेगा मणिपुर का। मैं आज ही आपको एक भविष्यवाणी करके जाता
मुझे आप बार बार राम मंदिर की जिक्र कर रहे हैं, तो ये जानना चाहेंगे कि प्राण प्रतिष्ठा भी कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं, तो कांग्रेस ने कहा है कि ये एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट चल रहा है संघ और BJP का, हम नहीं जाएंगे।
हूँ। ये प्रोजेक्ट आपको सलाह लेना चाहिए था। कांग्रेस ने या देश ने कांग्रेस को कितना प्रधानमंत्री दिए? तो रामलाला का मंदिर तो अभी हो रहा है after seventy fifth year of independence.
500 साल का संघर्ष है,
अभी रामलाला का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है। इंदिरा गांधी जी को किसने मना किया था? डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को किसने मना किया था? आपका ही वो that project should have been belongs to you, आपको कर लेना चाहिए था। जब आपने नहीं किया, हमने काम, काम करने जा रहा हूँ या हमारा समय में हो रहा है, तब आप इनको बोल रहे हैं ये पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है।
लेकिन आपको नहीं लगता कि पॉलिटिकल मुद्दा बनता जा रहा है, 2024 इलेक्शन में आपको फ़ायदा मिलेगा, ये तो सभी बता रहे हैं।
देखिए, फायदा राम लाला का प्राण प्रतिष्ठा के लिए नहीं मिलेगा, फायदा तो मोदी जी का नेतृत्व के लिए मिलेगा। और रामलाला राजनीति का विषय नहीं है, लेकिन कांग्रेस ने ये अनुष्ठान को बहिष्कार करके इसको पॉलिटिकल बना दिया। जनता का बीच में कांग्रेस का ऊपर आक्रोश पैदा हुआ। अगर ये पॉलिटिकल होगा भी, ये खाली एंटी कांग्रेस एक पॉलिटिकल मुद्दा बन जाएगा।
जी,
अगर कांग्रेस भी उसमें हो जाते थे, अगर कांग्रेस भी अनुष्ठान में होते थे, तो it would have been a political consensus, it would have reflect a consensus. और जो विषय में कॉन्सेंसस होते हैं वो विषय में पॉलिटिक्स नहीं होते। बट आपने जब रामलाला का अनुष्ठान में जाने के लिए मना किया तो उसका तो क्रिटिसिज्म होगा।
चुनाव सभा में भी हम इसका बात निकालूंगा कि आप बाबर तम में जा सकता है, आप बाबर का जन्मभूमि में जा सकता है, लेकिन राम का जन्मभूमि में आप नहीं आ सकते हैं। तो अगर पॉलिटिकल बना भी है और बनेगा भी आगे, ये कांग्रेस का बहिष्कार का कारण बनेगा, रामलाला का कारण नहीं बनेगा।
बड़ा ऑब्स्टेकल आपकी पार्टी के लिए यहाँ है कि बताया जा रहा है कि नवीन पटनायक जी इतने बड़े कद के नेता जो कि कुछ महीनों बाद देश के लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर बनेंगे, तो उनके साथ कम्पीट करने के लिए बस उसी इमेज का BJP में कौन है?
Naveen Patnaik ji serve Orissa for long, ये it is a matter of record. लेकिन उड़ीसा को जो वाइब्रेंसी है, जो जीवन है, उसके लिए मेरा लगता है कि डबल इंजन सरकार चाहिए। अभी जो चल रहा है आपको लगता है कि वो ठीक है, खुश है, लेकिन खुशहाली का और कोई डेफिनेशन है। और एक बार डबल इंजन सरकार बन जाएगा तो आप खुद सोचेगा कि नहीं, हमें BJP को पहले ही लाना चाहिए। अभी हमारा पार्टी एक ऑर्गेनिक पार्टी है, लीडर्स भी हमारा यहाँ ऑर्गेनिकली बन जाते हैं। हमारे लीडर्स का कोई अभाव नहीं है।
कमी नहीं है,
अभी तीन स्टेट का मुख्यमंत्री बने, अच्छा से बने, और हमें कभी पहले, हमें वोट देने का पहले मध्य प्रदेश, राजस्थान का लोगों ने हमको पूछा भी नहीं आपका मुख्यमंत्री कौन होगा।
ऑल आर न्यू फेसेस।
किसलिए देश का सबसे स्वीकृत चेहरा हमारा पास ही है मोदी जी। तो मोदी जी का नेतृत्व में हमें आगे बढ़ना चाहिए। और मेरा विश्वास है कि उड़ीसा को डबल इंजन सरकार का जरूरत है।
राम मंदिर के बाद क्या, जैसे मथुरा में और कई जगह पर
मेरा हिसाब से, अ, मथुरा और Gyanvapi both naturally belongs to Hindus. Krishna जन्मभूमि और काशी विश्वनाथ में ज्ञानवापी, जहां already there are lot of archaeological evidence are coming.
जी,
मैं तो भारत का मुसलमान समाज को निवेदन करूंगा कि देखिए, ये हिंदू का संस्कृति है, ये हिंदू का देश है, कॉन्फ्लिक्ट से देश नहीं आगे बढ़ेगा।
पर ये हमारा सेक्युलर स्टेट है, सेक्युलर कंट्री है।
यही मैं बताता हूँ, हमारा secularism is a product of Hindu civilization, सर्वधर्म समभाव। We are not a western inspired secular country. हमने कभी ये निर्णय नहीं लिया हो कि हमारा country will follow western mode of secularism, will follow जो भारत का संस्कृति है, जो भारत जो सेकुलरिज्म का डेफिनेशन देते हैं। तो अगर मुसलमान समाज खुद ही बोलते हैं कि ये हिंदू का है, तब देश में कैसे कम्युनल क्लैशेस होगा? आज आप मथुरा में जाइए, लाख लाख लोग डेली आते हैं श्रद्धा देने के लिए। बाबा विश्वनाथ में जाइए, लाखों लोग डेली आते हैं। मस्जिद में मुसलमान कितना आते हैं? पचास लोग। क्या नेशनल हाईवे बनने का समय मस्जिद का ट्रांसलोकेशन नहीं होते हैं? क्या बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट सरकार का जब बनते हैं तब क्या मस्जिद चेंज नहीं होते हैं? राम जन्मभूमि नहीं चेंज हो सकता है, लेकिन एक मस्जिद या नॉर्मल मंदिर तो चेंज होते ही रहते हैं। अगर अभी जैसे आपने मैं डिसाइड किया इस रास्ता में मैं रास्ता को बड़ा करूंगा, शनि मंदिर आने से तो रिप्लेस हो जाते हैं, मस्जिद भी रिप्लेस हो जाते हैं। अगर आप मथुरा और काशी छोड़ देते हो अपने आप, देश का तरक्की का एक नया बुनियाद निर्माण होगा। मेरा भारत का मुसलमान समाज को मेरा निवेदन होगा कि देखिए, राम का जन्मभूमि का ट्रांसलोकेशन नहीं हो सकता है, कृष्ण का जन्मभूमि का ट्रांसलोकेशन नहीं हो सकता है, मक्का मदीना का ट्रांसलोकेशन नहीं हो सकता है, लेकिन जो नॉर्मल मंदिर है या जो मंदिर जो मैंने बनाया आउट ऑफ my division, जो मस्जिद मैंने बनाया इन दिस जनरेशन और जनरेशन वन और टू बिफोर, अगर उसका ट्रांसलोकेशन से आपका देश का भला होता है, आपका देश का कल्याण होता है, उसमें आपका आपत्ति क्या हो सकता है?
बिल्कुल। राम मंदिर एक बड़ा मुहिम, अ, कई सालों से चला हुआ था। अभी ये हर सरकार के लिए एक प्रायोरिटी ऐसे बन गए कंपटीशन के तौर पर। यहाँ उड़ीसा की अगर बात करें तो श्री मंदिर जगन्नाथ मंदिर है, उसका एक परिक्रमा प्रकल्प चल रहा है, उसका भी जो उद्घाटन वगैरह होने हैं अभी इसी बीच में जब राम मंदिर का वहाँ चल रहा है। अ, स्थ-, यहाँ के BJP इकाई का बोलना है कि ये कंपटीशन में मोड में यहाँ की सरकार कर रही है।
देखिए, राम और जगन्नाथ का बीच में कंपटीशन नहीं है, ना भगवान और अल्लाह का बीच में कंपटीशन है।
बिल्कुल नहीं है,
कंपटीशन सोर्स में है। अगर आप बोलते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर हो रहा है, मैं जगन्नाथ में भी मैं कॉरिडोर बना रहा हूं, नहीं, अगर आप बोलते हैं कि मैं इसको कॉम्प्लीमेंट्री कर रहा हूं कि राम का भी जय जयकार हो, जगन्नाथ का भी जय जयकार हो, कामाख्या माँ का भी जय जयकार हो, these are all complementary.
वो उसी टाइम में।
लेकिन अगर जो कॉम्प्लीमेंट्री है उसको आप कंपटीशन बनाने जाते हो तो हमारा हिंदू का एकता को या भारत का संस्कृति को उससे कोई गरिमा नहीं मिलता है। लेकिन आप अगर बोलते हैं कि अयोध्या में रामलाला होगा, मथुरा में कृष्ण होगा, उड़ीसा में जय जगन्नाथ होगा, असम में माँ कामाख्या होगा, उससे अच्छा चीज क्या हो सकता है?
जी।
जो कॉम्प्लीमेंट्री है उसको कॉन्ट्राडिक्टरी मत बनाओ।